हाय एवरीवन, स्वागत आपका चैनल StudyJet में। एक नोटिस वायरल हो रहा है सोशल साइट्स पर, जो देखिएगा Punjab and Haryana high court का ये नोटिस है। आपको ये बैकग्राउंड में दिख रही होगी कि high court of Punjab and Haryana, और साथ ही साथ जज हैं बी एस वालिया जज हैं। तीस नवंबर का ये नोटिस है। तो इसमें जो नोटिस है इसमें देखिए क्या कुछ इसमें बताया गया है, जो आपने थंबनेल में देख लिया होगा कि रिजल्ट पर रोक लगा दी है, तो उसी के बारे में बताया गया है। तो एक बार इसको पढ़ के मैं बता देता हूँ क्या कुछ इसमें बताया गया है। तो यहाँ से देखिएगा का learned counsel contends that despite large number of candidates having been called for physical measurement test, यानी कि लार्ज नंबर ऑफ कैंडिडेट, बहुत से कैंडिडेट को फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट के लिए बुलाया गया था, and scrutiny of documents on medical ground, यानी कि पीएमटी फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट के लिए बुलाया गया था, स्क्रूटनी ऑफ डॉक्यूमेंट्स के लिए बुलाया गया था बहुत से कैंडिडेट को। Provisionally for the post of female constable general duty, जो फीमेल कांस्टेबल है उसकी बात यहाँ पर हो रही है। फीमेल कांस्टेबल के जो कैंडिडेट्स थे उनको फिजिकल मेजरमेंट के लिए और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया गया था। पर उसमें देखिएगा कि even though such candidates had not clear their physical screening test, यानी कि बहुत से कैंडिडेट थे जिन्होंने अपना फिजिकल पीएसटी, पीएसटी यानी कि इसमें दौड़ होती है, पीएसटी क्वालिफाई नहीं किया था। The petitioner who was also under medical disability on account of having delivered a baby on उनतीस जुलाई 2021, यानी कि जिसने Court केस किया है वो उसने जो बेबी डिलीवर हुई थी उसकी उनतीस जुलाई को, तो उसको भी फिजिकल स्क्रीनिंग टेस्ट के लिए बुलाया गया था और उसका फिजिकल क्वालिफाई नहीं हुआ तो उसने Court केस कर दिया कि मेरे को क्यों बुलाया गया था। तो was forced to appear in physical screening test, यहाँ पर साफ साफ लिखा गया है कि फोर्स किया गया यानी कि उसको बुलाया गया था ज़बरदस्ती। Thereby depriving her equal opportunity with similarly situated candidates, यानी कि जो हरियाणा पुलिस फीमेल कांस्टेबल था उसको फिजिकल में जो कैंडिडेट प्रेग्नेंट थी उनको छूट दी गई थी कि उनकी ज्वाइनिंग के बाद जब उनकी ट्रेनिंग होगी उसके दौरान उनका फिजिकल ट्रेनिंग यानी फिजियो फिजिकल होता है वो करवाया जाएगा, दौड़ उनकी तब करवाई जाएगी। लेकिन ये कैंडिडेट जो है इसको उनतीस जुलाई को इसने एक बेबी को जन्म दिया था, लेकिन वो इसको बुलाया गया था। तो इक्वल अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए, यानी कि अभी थोड़े यानी कि तकरीबन दो महीने ही हुए थे इसको बेबी को जन्म दिए और इसको फिजिकल के लिए बुलाया गया था। तो जन्म देने के तुरंत बाद इसको बुला लिया गया और जो कैंडिडेट प्रेग्नेंट होती है उसको बता रखा है कि ये नहीं बुलाए जाते।
तो इस बात पर इस कैंडिडेट ने कोर्ट केस कर दिया है। तो जो कोर्ट है उसने देखिए क्या फैसला सुनाया है कि नोटिस ऑफ मोशन जारी करते हुए जो mister Tapan DAG Haryana accept notice on behalf of the respondents and request for time to file reply, यानी कि जो मिस्टर तपन कुमार है डीएजी हरियाणा के, उन्होंने टाइम मांगा है रिप्लाई देने के लिए कि जो ये पेटिशनर यानी कि जिस कैंडिडेट ने कोर्ट केस किया है, तो कोर्ट ने जवाब मांगा एचएसएससी से, तो एचएसएससी ने टाइम लिया है कि हमको कुछ टाइम दीजिए, इसका रिप्लाई हम देंगे। कोर्ट ने एडजर्न कर दिया, जो कोर्ट केस है वो 15 दिसंबर तक इसकी सुनवाई नहीं होगी, 15 दिसंबर के बाद इसकी सुनवाई होगी। और इसमें देखिए क्या कुछ और आगे कोर्ट ने बताया कि इन द मीन टाइम जो समय बचा है, यानी कि 30 नवंबर को ये फैसला सुना है और 15 दिसंबर तक जो ये बीच में टाइम है, इसमें the petitioner is also directed to be called for physical measurement test, यानी कि जो कैंडिडेट है जिसने कोर्ट केस किया है उसको फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट के लिए बुलाया जाए और स्क्रीनिंग ऑफ डॉक्यूमेंट्स, डॉक्यूमेंट्स का वेरिफिकेशन किया जाए along with other similarly situated candidates. साथ ही साथ जो इसके अकॉर्डिंग यानी इसी के तरह जो कैंडिडेट थे उनको भी जो फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट है और स्क्रीनिंग ऑफ डॉक्यूमेंट्स वो करवाया जाए, यानी कि एक कैंडिडेट के साथ जो भी इसके तरह के जो भी कैंडिडेट्स हैं उनका भी फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट कराया जाए। However the result of all such candidates as specified in annexure P eleven in respect of advertisement चार स्लैश दो हज़ार बीस वुड नॉट बी डिक्लेयर्ड, यानी कि जो भी ये कैंडिडेट्स हैं इनका रिजल्ट डिक्लेयर नहीं किया जाएगा विदाउट परमिशन ऑफ कोर्ट, यानी कि कोर्ट की परमिशन के बिना ये जो रिजल्ट है फीमेल कांस्टेबल का रिजल्ट एडवर्टाइजमेंट नंबर चार स्लैश दो हज़ार बीस इसका डिक्लेयर नहीं किया जाएगा, यहाँ पर साफ साफ लिखा गया है। तो ये पूरा नोटिस वायरल हो रहा है कि इसमें बताया गया है कि जो रिजल्ट है वो 15 दिसंबर तक तो रिजल्ट जारी नहीं होगा। तो ये अपडेट थी, ये नोटिस वायरल हो रहा है, पता नहीं इसका कोर्ट केस नंबर क्या कुछ है। तो ये अपडेट थी, उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक शेयर और आपका क्या राय है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। तो ये अपडेट थी, मिलते हैं नेक्स्ट इसी प्रकार की अपडेट में। धन्यवाद।